hello friends, स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel mobile tricks point पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा whatsapp open करते ही दोस्तों यहां पर अगर ये प्रॉब्लम आपका सामने में आ रहा है दोस्तों, यहां पर दोस्तों देखिए आप दोस्तों whatsapp open करते ही अगर ये प्रॉब्लम आपको सामने में आ रहा है, यहाँ पर दिखा रहा है storage is full, ये प्रॉब्लम अगर आ रहा है तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करें और ये प्रॉब्लम हमारा whatsapp open करते ही क्यों यह प्रॉब्लम आता है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाने वाला हूँ। बट वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूँ, उस वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखिए। फ्रेंड्स चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों whatsapp पर अगर storage is full ये प्रॉब्लम whatsapp open करते ही यहाँ पर आ जाता है, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको अपने फोन की सेटिंग पर आपको चला जाना है और जैसे ही सेटिंग पर आप जाएंगे दोस्तों, यहाँ पर सेटिंग पर जाने के बाद यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन आ जाएगा, लेकिन इस पेज को थोड़ा सा आप स्क्रॉल करिए, इस पेज का नीचे जाइए और यहाँ पर बीच में एक ऑप्शन दिखाई देगा ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस, आपको यहाँ पर ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आपका फोन की यहाँ पर ऐप आ जाएगा, यहाँ पर दिखाई देगा से ऑल ऐप, आपको से ऑल ऐप पर क्लिक कर देना है। जैसे से ऑल ऐप्स पर क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ से आपको अपने तो यहाँ पर आके आपको अपने फोन की क्रोम ब्राउजर को यहाँ से ढूंढ लेना है और क्रोम ब्राउजर पर क्लिक कर देना है।
तो दोस्तों
दोस्तों दोस्तों यहाँ पर आपको आपको आना है यहाँ पर और यहाँ पर आने के बाद आपको अपने क्रोम ब्राउजर को ढूंढ के क्रोम ब्राउजर पर ही क्लिक कर देना है। जैसे क्रोम ब्राउजर पर आप क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर दिखाई देगा स्टोरेज एंड कैच, आपको स्टोरेज एंड कैच पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर क्लिक करने के बाद दिखाई देगा क्लियर स्टोरेज, इस पर क्लिक कर देना है। क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करने के बाद नीचे दिखाई देगा क्लियर ऑल डाटा, आपको क्लियर ऑल डाटा पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको ओके कर देना है। दोस्तों जैसे क्लियर डाटा करेंगे दोस्तों, आपके फोन तो क्लियर डाटा हो गया है। और अभी आपको क्या करना है दोस्तों, आपको अपने फोन पर कुछ ऐप को अनइंस्टॉल कर लेना है। दोस्तों ये प्रॉब्लम अपने whatsapp open करते ही यहाँ पर स्टोरेज फुल ये प्रॉब्लम आता है। दोस्तों जब आपके फोन पर ज्यादा एप्लीकेशन हो जाता है, जब आपके फोन पर ज्यादा ऑडियो वीडियो गाना हो जाता है, ज्यादा फोटोज होने के कारण अपने फोन की स्टोरेज फुल हो जाता है और आपका whatsapp open करते ही यहाँ पर स्टोरेज फुल ऐसी तरह दिखाता है, आपके whatsapp open नहीं होता है, किसी भी प्रॉब्लम यहाँ पर whatsapp open करते ही आ जाता है। तो दोस्तों आपको storage is full इस प्रॉब्लम को हटाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने फोन से कुछ एप्लीकेशन, आपको जो का एप्लीकेशन आपका काम का नहीं है, बिना काम का पड़ा है आपके फोन पर जो जो एप्लीकेशन, और दोस्तों बिना काम का जो भी वीडियोस है, ऑडियोस है, कुछ फाइल्स को अपने फोटो, दोस्तों कुछ फोटो जो काम का नहीं है इसको आप डिलीट कर लीजिए। और डिलीट करने के बाद आपके फोन की स्टोरेज हल्का हो जाएगा और आप अपने ओपन अपना whatsapp को ओपन कर पाओगे बहुत ही आसानी से।